गांव जोड़ी पट्टा सात्यूं में पैर फिसलने से पानी के कुंड में गिरा 46 वर्षीय व्यक्ति, हुई मौत। पुलिस ने जिला अस्पताल की मोर्चरी में करवाया पोस्टमार्टम। Churu जिले के भालेरी थाना अंतर्गत गांव जोड़ी पट्टा सात्यूं में मंगलवार को भैंस को पानी पिलाने के लिए कुंड से पानी निकालते समय पैर फिसलने से 46 वर्षीय व्यक्ति पानी के कुंड में गिर गया। डूबने से उसकी मौत हो गई। घटना की सूचना पर पुलिस ने शव को कुंड से बाहर निकलवाकर Churu के राजकीय भर्ती अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया, जहां पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया। भालेरी पुलिस ने बताया कि जोड़ी पट्टा सात्यूं निवासी हेमराजपुरी अपने घर में मंगलवार को भैंसों को पानी पिलाने के लिए कुंड से पानी निकाल रहा था। इसी दौरान उसका पैर फिसल गया और वह कुंड में जा गिरा, जिससे उसकी मौत हो गई। उसके दो पुत्र हैं जो दोनों शादीशुदा हैं। पुलिस ने पोस्टमार्टम कर शव परिजनों को सौंप दिया है। पुलिस ने मृतक के बेटे कमलेश पुरी की रिपोर्ट पर मर्ग दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।